नमस्कार मित्रों, आज हम ऐसा भारतीय व्यायाम प्रकार देखने वाले हैं जिससे हमारे क्वाड्स, काफ और ग्लूट्स तीनों की बहुत ही अच्छे से ग्रोथ होती है। साथ ही साथ हमारे शरीर को 12 बहुत ही महत्वपूर्ण फायदे भी होते हैं। इस व्यायाम को करने के लिए आपको किसी भी साधन की आवश्यकता नहीं है, ज़्यादा जगह और ज़्यादा समय की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये व्यायाम प्रकार भारतीय बैठक नहीं है, लेकिन उसका बहुत ही विकसित रूप है। इसका नाम है पहलवानी बैठक। पहलवानी बैठक साधारण बैठक से कई गुना ज़्यादा मुश्किल होती है। इसमें आपको साधारण बैठक से भी ज़्यादा शक्ति, संतुलन और नियंत्रण की आवश्यकता पड़ती है, जिसे स्ट्रेंथ, बैलेंस और कोऑर्डिनेशन कहते हैं। साथ ही साथ क्वाड्स, काफ और ग्लूट्स की ग्रोथ साधारण बैठक से कई गुना ज़्यादा पहलवानी बैठक में होती है। तो सबसे पहले देखते हैं कि पहलवानी बैठक को कैसे करना है। साधारण बैठक में हम जैसे नीचे जाते हैं वैसे हमें नीचे बैठना है, लेकिन नीचे से जब हम छलांग लगाकर ऊपर उठते हैं उस समय हमें कंधे और सर को सीधी रेखा में ऊपर ले जाना है और हमारे टोज को पीछे की ओर ढकेलना है, जिससे हमारे शरीर का ऊपरी हिस्सा सीधी रेखा में ऊपर जाएगा, लेकिन ऊपर जाने के बाद हमारे टोज पीछे की ओर जाएंगे। जब पहलवानी बैठक में हम छलांग लगाकर पीछे की ओर पैर ढकेलते हैं उस समय हमें पूरे के पूरे शरीर को पीछे की ओर नहीं ले जाना है और नीचे जाते हुए हमें हाथों को सीधी रेखा में नीचे ले जाना है और गोल घुमाते हुए घुटनों के पास लाना है। और जब छलांग लगाकर हम पैरों को पीछे करते हैं तब हाथों को भी हमें सीधा करके कमर तक पीछे ले जाना है। इसमें नीचे बैठकर हम जब छलांग लगाते हैं तब हमारे काफ्स बहुत ही अच्छे से ट्रेन होते हैं। अगर अच्छी तरीके से किया जाए तो सोलियस और गैस्ट्रोक्नीमियस दोनों ही मसल्स का इसमें बहुत ही अच्छा वर्कआउट होता है। पहलवानी बैठक को और मुश्किल करने के लिए इसे नीचे बैठकर और जंप्स ऐड करनी होती हैं। पहलवानी बैठक बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लोसिव होने के कारण इससे बहुत ज़्यादा पावर और स्पीड बढ़ती है। अब देखते हैं कि पहलवानी बैठक से 12 कौन से महत्वपूर्ण फायदे हमारे शरीर को होते हैं। पहलवानी बैठक से हमारी ताकत बढ़ती है। दूसरा फायदा है इससे हमारे क्वाड्स, ग्लूट्स और काफ बहुत ही ज़्यादा मजबूत होते हैं और उनकी साइज बढ़ती है। साथ ही साथ हमारे एंकल्स भी बहुत ही मजबूत बनते हैं। तीसरा फायदा है इससे बहुत सारी कैलोरीज बहुत ही जल्द बर्न होती हैं। चौथा फायदा है कि इससे फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है। पांचवा फायदा है इससे बैलेंस बहुत ही अच्छा रहता है। छठा फायदा है इससे हमारे शरीर पर नियंत्रण बढ़ता है। और सातवां फायदा है कि इससे हमारा शरीर बहुत ही ज़्यादा स्टेबल बनता है। आठवां फायदा है कि इससे हमारा पोस्चर बहुत ही अच्छा बनता है। नौवां फायदा है कि इससे हमारी मस्कुलर और कार्डियोवास्कुलर एंड्योरेंस दोनों भी बढ़ते हैं। दसवां फायदा है कि इससे हमारी मोबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ती है। 11वां फायदा है कि इससे हमारी स्पीड भी इंक्रीज होता है। और 12वां फायदा है कि इससे हमें जंपिंग, रनिंग और स्प्रिंटिंग के लिए पावर आउटपुट बढ़ता है। इसलिए इन सभी 12 फायदों के लिए पहलवानी बैठक बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री राम।